Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 5.1 से क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। इन द एडजॉइनिंग फिगर, साथ वाली फिगर को देखिए, इसके अंदर ये कुछ पॉइंट्स हैं, इसको देख के इनके जवाब आपको देने हैं। तो फर्स्ट पार्ट देखिए, is angle 1 adjacent to angle 2? क्या यहाँ पे एंगल 1 एंगल 2 का एडजेसेंट है? या एडजेसेंट एंगल मतलब जो बिल्कुल साथ वाला होता है। अब एडजेसेंट एंगल की प्रॉपर्टी ये होती है कि उनका वर्टेक्स सेम होता है। यहाँ पे दोनों का वर्टेक्स सेम है, ओ पे ही बन रहे हैं दोनों एंगल। दूसरी प्रॉपर्टी ये होती है कि उनके अंदर एक कॉमन रे होती है। तो यहाँ पे जो ओसी है वो एंगल 2 में भी आ रही है और ओसी जो है वो एंगल 1 में भी आ रही है। तीसरी प्रॉपर्टी ये होती है कि इनकी जो नॉन कॉमन आर्म्स होती है वो दूसरी तरफ होती है, एक इधर एक इधर। तो ये पूरी तरह से एडजेसेंट एंगल्स हैं। तो फर्स्ट का आंसर होगा यस। सेकंड देखिए, is AOC adjacent to AOE? क्या AOC AOE का एडजेसेंट है? नहीं। क्यों? AOE तो ये पूरा बड़ा एंगल है और AOC इसके अंदर आ रहा है। AOC AOE का एक पार्ट है, लेकिन एडजेसेंट एंगल्स कभी पार्ट नहीं होते हैं, वो अलग-अलग होते हैं। तो ये नो है। थर्ड पार्ट देखिए, do COE and EOD form a linear pair? COE को देखिए, COE इतना, ये जो एंगल 2 है ये COE है, और EOD, EOD ये 3 और 4 दोनों मिलके EOD बन रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है कि क्या ये दोनों एंगल्स लीनियर पेयर बना रहे हैं? बिल्कुल बना रहे हैं, क्योंकि लीनियर पेयर जो है वो बिल्कुल ऐसे साफ दिखाई देता है कि लाइन बन जाती है। अब यहां पे ये COE है और EO ये D है, तो ये बिल्कुल सीधी लाइन बन रही है, सीधी लाइन दिख रही होगी आपको फिगर के अंदर। तो ये लीनियर पेयर बना रहे हैं ये दोनों एंगल्स, तो यस होगा इसका आंसर। फोर्थ पार्ट देखिए, are BOD and angle DOA supplementary. BOD को देखिए, BOD figure जब आप ऐसे देखेंगे तो ये है B और यहां पे ये O है और ये D है। BOD angle और DOA, तो DOA अलग से मैं बना रहा हूं, तो ऐसे दिखाई देंगे आपको ये दो एंगल्स। ये BOD है, ये DOA है। क्या ये सप्लीमेंट्री हैं? सप्लीमेंट्री एंगल्स वो दो एंगल्स होते हैं जिनका सम 180 डिग्री होता है। अब यहां मेजर तो कर नहीं सकते, इसको मेजर करना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन हाँ ध्यान से देखिए ये एक सीधी लाइन बन रही है और जो सीधी लाइन होती है वो होता है लीनियर पेयर, और लीनियर पेयर के दोनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। तो ये हमें लाइन दिखाई दे रही है, यानी कि ये लीनियर पेयर बन रहा है और लीनियर पेयर का सम 180 डिग्री होता है और सप्लीमेंट्री एंगल्स का सम भी 180 डिग्री होता है। तो ये दोनों एंगल सप्लीमेंट्री हैं। तो फोर्थ का आंसर होगा यस।
फिफ्थ पार्ट देखिए, is one vertically opposite to angle four. क्या एंगल वन एंगल फोर का वर्टिकल अपोजिट एंगल है? बिल्कुल है, मुझे बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है फिगर में। अगर अलग से ऐसे बना दूं इसको तो यहां वाला ये एंगल वन है और बिल्कुल इन्हीं दो लाइनों से, ये जो दो लाइन इंटरसेक्ट हो रही है ना, बिल्कुल इसी पॉइंट पे यहां पे, यहां पे एंगल फोर बन रहा है, बिल्कुल एक्स बन रहा है और ये आमने सामने बन रहे हैं दोनों एंगल्स, तो ये वर्टिकल अपोजिट एंगल्स हैं, तो ये भी यस है। फिफ्थ पार्ट देखिए, what is the vertically opposite angle of angle five. Angle five का वर्टिकली अपोजिट एंगल यहां पे क्या होगा? तो एंगल फाइव है इतना, यहां से यहां तक, यानी ए ओ डी। अब बिल्कुल इतना ही इन्हीं दो लाइनों से फैलता हुआ इसके दूसरी तरफ देखेंगे कि क्या एंगल बन रहा है। देखिए फाइव को थोड़ी देर भूल जाइए, तो सिर्फ ए ओ डी पे ध्यान दीजिए। तो ए ओ डी जो है वही एंगल फाइव है। अब ए ओ डी के बराबर फैला हुआ इधर कौन सा एंगल है? ये है सी ओ बी। फिगर अलग से मैं ऐसे बनाऊं तो इस पे ध्यान देना आप, ये ए ओ डी यही एंगल फाइव है और यहां पे ये सी, ये ओ और ये है बी। ये जो सी ओ बी है ये बिल्कुल इन्हीं दो लाइनों के इंटरसेक्ट से बन रहा है, इसके सामने वाला एंगल, और ये सी ओ बी टू और थ्री से मिलके बना हुआ है। लेकिन हमें तो एंगल का नाम लिखना है ना सिंपली कि what is the vertical opposite angle of angle five. तो एंगल फाइव का वर्टिकल अपोजिट एंगल होगा सी ओ बी, तो एंगल सी ओ बी इसका आंसर है। सारे पार्ट्स खत्म, क्वेश्चन खत्म। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।